विद्या भारती विद्यालय, आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर, विद्या मंदिर परिवार आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। कक्षा नवमी में विषय विज्ञान पाठ क्रमांक चार परमाणु संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे। पदार्थ परमाणु और अणुओं से मिलकर बने होते हैं। विभिन्न प्रकार के पदार्थों का अस्तित्व उन परमाणुओं के कारण होता है जिनसे वे बने होते हैं। पदार्थ जो भी होते हैं वे छोटे छोटे परमाणु और अणुओं से मिलकर बने होते हैं। डाल्टन के अनुसार पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण जिसे और विभाजित नहीं किया जा सकता परमाणु कहलाता है। डाल्टन ने कहा था कि पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण जिसको और विभाजित नहीं कर सकते वह उस पदार्थ का परमाणु कहलाता है। पदार्थ के इस गुण को जानने के लिए बहुत सारे वैज्ञानिकों ने अलग अलग प्रकार के प्रयोग किए। डाल्टन ने जो बताया था कि परमाणु अविभाजित होता है, अविनाशी होता है, जिसको और आगे विभाजित नहीं कर सकते। पदार्थ के यानी परमाणु के इस गुण को की जानकारी, सत्यता की जाँच करने के लिए बहुत सारे वैज्ञानिकों ने अलग अलग प्रयोग किए। परमाणु ऐसा ही होता है जैसे डाल्टन ने बताया, या परमाणु के भीतर छोटे अन्य घटक भी होते हैं। यह प्रश्न महत्वपूर्ण था वैज्ञानिकों के सामने। वैज्ञानिक इस बात की जानकारी जुटाने में लगे हुए थे कि डाल्टन ने जो बताया परमाणु की व्याख्या की कि परमाणु को और आगे विभाजित नहीं कर सकते, दूसरे वैज्ञानिकों ने यह पता लगाने की कोशिश की कि परमाणु वास्तव में अविनाशी है जिसको और आगे विभाजित नहीं कर सकते, या इसके अंदर अन्य कोई घटक विद्यमान है। परमाणु की संरचना को अनेक प्रयोगों के आधार पर समझा गया। ये जो परमाणु की संरचना थी इसको बहुत सारे प्रयोगों के आधार पर अलग अलग वैज्ञानिकों ने समझने का प्रयास किया। स्थिर विद्युत तथा विभिन्न पदार्थों द्वारा विद्युत चालन की परिस्थितियों के अध्ययन से पता चला कि पदार्थ में कण मौजूद होते हैं। अलग अलग वैज्ञानिकों ने प्रयोग किए, उसके अंतर्गत एक प्रयोग हुआ स्थिर विद्युत तथा विभिन्न पदार्थों द्वारा विद्युत का चालन। अलग अलग पदार्थ होते हैं, वे विद्युत का चालन करते हैं। उनकी परिस्थितियों के अध्ययन से पता चला कि पदार्थ के पदार्थ में कण मौजूद होते हैं।
पदार्थ में आवेशित कण, दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से उसमें विद्युत आवेश आ जाता है। दो वस्तुएँ आपस में जब टकराती है तो उसके अंदर विद्युत आवेश आता है। जैसे अपन सूखे बालों के ऊपर कंघा घुमाएँगे तो कंघा और बाल ये दो वस्तुएँ हैं और आपस में जैसे रगड़ होगी तो उसमें आवेश आ जाएगा, जिससे पदार्थों में आवेशित कण की प्रकृति की जानकारी मिलती है। ये प्रयोग होता है और इसके द्वारा अपन को ये जानकारी मिलती है कि पदार्थों में आवेशित कण होते हैं। उक्त प्रयोग के आधार पर यह कहा जा सकता है कि परमाणु विभाज्य है, यानी परमाणु को और विभाजित कर सकते हैं और आवेशित कणों से बना होता है। परमाणु है वह आवेशित कणों से मिलकर बना होता है। इसके बारे में जानकारी प्राप्त हुई। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत तक यह जान लिया गया कि परमाणु साधारण और अविभाज्य कण नहीं है, बल्कि इसमें कम से कम एक अवपरमाणुक कण इलेक्ट्रॉन विद्यमान होता है। उन्नीसवीं शताब्दी में ये जानकारी प्राप्त हो गई कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, इसके अंदर कण विद्यमान होते हैं और इलेक्ट्रॉन होता है। इलेक्ट्रॉन का पता, जिसका पता जे जे टॉमसन ने लगाया था। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? जे जे टॉमसन ने। जे जे टॉमसन नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने इलेक्ट्रॉन की खोज की। और इलेक्ट्रॉन किसमें उपस्थित होता है? परमाणु में। परमाणु में इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है, इसकी खोज वैज्ञानिक जे जे टॉमसन ने की थी। इलेक्ट्रॉन के संबंध में जानकारी प्राप्त होने के पहले ई गोल्डस्टीन ने अठारह सौ छियासी में एक नए विकिरण की खोज की, कैनाल रे का नाम दिया। ये एक और वैज्ञानिक हुए ई गोल्डस्टीन, उन्होंने अठारह सौ छियासी में एक नई विकिरण की खोज की थी। उस विकिरण का नाम उन्होंने दिया था, वो नाम था कैनाल रे। और ये धन आवेशित थे, उनके ऊपर आवेश जो था वो धनात्मक था। इन कणों का आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर किंतु विपरीत था। जो कैनाल रे जो किरणें हैं, विकिरण है, इनके ऊपर जो आवेश था धनात्मक, ये इलेक्ट्रॉन के बराबर है परंतु विपरीत है। कहने का मतलब इलेक्ट्रॉन पर क्या हो गया? माइनस, ऋणात्मक। इनका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन की अपेक्षा करें तो लगभग 2000 गुना अधिक होता है। प्रोटॉन की बात कर रहा है।
इनका इनका नाम प्रोटॉन दिया गया। तो कैनाल रे विकिरणों के ऊपर जो आवेश पाया गया, धन आवेश पाया गया, उस उस धन आवेश कण का नाम प्रोटॉन दिया गया। सामान्यतः इलेक्ट्रॉन को ई के द्वारा और प्रोटॉन को पी के द्वारा व्यक्त करते हैं। इलेक्ट्रॉन ई लिखा हुआ है, वह प्रतीक चिन्ह है, तो अपन उस समझ जाएँगे कि यहाँ इलेक्ट्रॉन है। पी लिखा हुआ है वो प्रोटॉन है। प्रोटॉन का द्रव्यमान एक इकाई और उसका आवेश प्लस एक लिया जाता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नगण्य है और आवेश है वो माइनस एक लिया जाता है। इलेक्ट्रॉन के ऊपर ऋणात्मक आवेश होता है, प्रोटॉन के ऊपर धनात्मक आवेश होता है। प्रोटॉन धन आवेशित होते हैं, इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित होते हैं। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कम होता है, प्रोटॉन का द्रव्यमान ज़्यादा होता है। फिर समझने का प्रयास करें, इलेक्ट्रॉन के ऊपर ऋण आवेश होता है, प्रोटॉन के ऊपर धन आवेश होता है। ऐसा माना गया है कि परमाणु प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से बने हैं। पदार्थ का सूक्ष्मतम कण परमाणु प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से बना होता है, जो परस्पर आवेशों को संतुलित करते हैं। ने इनके ऊपर जो आवेश होते हैं, कैसे? प्रोटॉन के ऊपर प्लस और ऋण इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस, ये आवेश दोनों एक दूसरे को संतुलित करते हैं, ना दोनों बराबर होते हैं। यह भी प्रतीत हुआ कि प्रोटॉन परमाणु के सबसे भीतरी भाग में होते हैं। प्रोटॉन जो होते हैं वो सबसे भीतरी भाग में होते हैं, सबसे अंदर वाले भाग में होते हैं। इलेक्ट्रॉन को आसानी से निकाला जा सकता है, लेकिन प्रोटॉन स्थायी होते हैं, उसको निकाला नहीं जा सकता। ये प्रयोग द्वारा प्रमाणित हुआ कि जो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उसको अपन निकाल सकते हैं, प्रोटॉन को निकाल नहीं सकते, वो स्थायी होते हैं। परमाणु डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार परमाणु अविभाज्य अविनाशी था, लेकिन परमाणु के भीतर दो मूल कण इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज ने डाल्टन के परमाणु के सिद्धांत को गलत ठहरा दिया। परमाणु, डाल्टन ने तो कहा था परमाणु है जो इसको और आगे विभाजित नहीं कर सकते, परंतु जैसे ही इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज हुई और डाल्टन का परमाणु सिद्धांत जो था वो गलत साबित हो गया। अब यह जानना आवश्यक था कि वैज्ञानिकों लिए के लिए यह जानना आवश्यक था कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन परमाणु के किस भाग के अंदर व्यवस्थित रहते हैं और या किस प्रकार से व्यवस्थित रहते हैं। इसको समझने के लिए बहुत सारे वैज्ञानिकों ने भिन्न भिन्न प्रकार के मॉडलों का प्रस्तुतिकरण किया है, अलग अलग मॉडल प्रस्तुत किए।
थॉमसन पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने परमाणु की संरचना से संबंधित पहला मॉडल प्रस्तुत किया। जे जे थॉमसन एक ऐसे वैज्ञानिक थे, पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने परमाणु की संरचना से संबंधित मॉडल प्रस्तुत किया था। टॉमसन का परमाणु मॉडल। टॉमसन ने परमाणु की संरचना से संबंधित एक मॉडल प्रस्तुत किया था, जो क्रिसमस केक की तरह था। इसके अनुसार परमाणु एक धनावेशित गोला है, जिसमें इलेक्ट्रॉन क्रिसमस केक में लगे सूखे मेवे की तरह, या फिर उसको तरबूज से समझा जा सकता है। जैसे तरबूज तरबूज के अंदर जो है वो बीज जो होते हैं, वो फंसे रहते हैं। तरबूज के खाने वाला लाल भाग की तरह बिखरा रहता है, जबकि इलेक्ट्रॉन आवेशित गोले में बीज की भांति धंसे रहते हैं। ये इन्होंने टॉमसन ने परमाणु के मॉडल को समझाने का प्रयास किया। टॉमसन ने बताया कि जिस प्रकार से जैसे तरबूज, ये चित्र में देख रखा है ऐसा तरबूज, जो बीज जो होते हैं तरबूज के, उस प्रकार से तो इलेक्ट्रॉन व्यवस्थित होते हैं और बाहर वाला जो कोना है वो धन आवेशित गोला होता है। तो जो टॉमसन ने बताया, टॉमसन ने ये परमाणु होता है वह धन आवेशित गोला होता है और उसके अंदर इलेक्ट्रॉन फंसे रहते हैं। टॉमसन का मत यह था कि परमाणु जो होता है वह धन आवेशित गोला होता है और इलेक्ट्रॉन उसके अंदर धसे रहते हैं। परमाणु के बारे में टॉमसन ने प्रस्तावित किया कि टॉमसन ने दो बिंदु बताए। क्या बताए? परमाणु धन आवेशित गोले का बना होता है और इलेक्ट्रॉन उसमें फंसे रहते हैं, धसे रहते हैं। ऋणात्मक और धनात्मक आवेश परिणाम में समान होते हैं। ऋणात्मक और धनात्मक यानी प्लस और माइनस दोनों आवेश में समान रहते हैं, इसलिए परमाणु वैद्युतिक रूप से उदासीन रहता है। न धन और प्लस, सॉरी प्लस और माइनस, ऋणात्मक और धनात्मक भाग बराबर होने के कारण, प्लस और माइनस दोनों बराबर होने के कारण, आवेश दोनों बराबर होने के कारण परमाणु है वो विद्युत वैद्युतिक रूप से उदासीन होता है, उनके ऊपर कोई आवेश नहीं होता है। टॉमसन मॉडल की कमियां। टॉमसन मॉडल की कमियां क्या थी? यद्यपि टॉमसन के मॉडल से परमाणु के उदासीन होने की व्याख्या हो गई, किंतु दूसरे वैज्ञानिकों द्वारा किए गए प्रयोगों के परिणामों को इस मॉडल के द्वारा नहीं समझाया जा सकता।
थॉमसन की, सॉरी, टॉमसन है यहाँ पर, जे जे टॉमसन की जीवनी। ब्रिटिश भौतिक शास्त्री थे जे जे टॉमसन। अठारह सौ छप्पन में जन्म हुआ और मृत्यु 1940 में हुई। जन्म 18 दिसंबर अठारह सौ छप्पन में मैनचेस्टर के किचम हिल क्षेत्र में हुआ था। इलेक्ट्रॉन की खोज के कारण 1906 में इनको भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला। 35 वर्ष तक ये कैम्ब्रिज में कंडीशन प्रयोगशाला के निर्देशक थे और उनके शोध के साथ सहयोगियों को भी आगे चलकर नोबेल पुरस्कार मिला। यानी शोधकर्ताओं के अंदर जो सात वैज्ञानिक और थे उनको भी आगे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दो अभ्यास प्रश्न अपन को अभ्यास पुस्तिका में करना है। कैनाल रे किरणें क्या है? यदि किसी परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन है तो उसमें कोई आवेश होगा या नहीं? ये दो प्रश्न अभ्यास पुस्तिका में करने हैं।